Welcome to the Prayagraj institute daily current affair की सीरीज में आज हम लोग बात करेंगे 5 अक्टूबर के करंट अफेयर की महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 5 अक्टूबर की जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर से संबंधित जो घटनाएं हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे रसायन विज्ञान के क्षेत्र में जो nobelprize मिला है उसके बारे में। तो यह प्रश्न ये है कि हाल ही में किसे संयुक्त रूप से रसायन विज्ञान मतलब केमिस्ट्री के फील्ड में, यहाँ पे बात की जा रही है कि केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार तेईस, 2023 का नोबेल पुरस्कार रसायन विज्ञान के क्षेत्र में किसको दिया गया है। ठीक, तो यहाँ पे जो है वो चार ऑप्शन है। इन चार ऑप्शन में जो आपका जो सही उत्तर है, इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी मोंगी बेवेंदी। ध्यान दीजिए, मोंगी बेवेंदी, लुई ब्रूस और एलेक्सी एकिमो। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर है ये मोंगी बेवेंदी, लुई ब्रूस और एलेक्सी एकिमो। ये आप देख सकते हैं इनकी तस्वीरें, मोंगी जी बेवेंदी ये हैं, लुइस ई ब्रूस ये हैं और एलेक्सी एकिमो ये है। ठीक है, अब थोड़ी सी और डिटेल में जानकारी लेते हैं। तो 2023 का जो रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार है संयुक्त रूप से, कंबाइंड रूप से जो है इन तीन लोगों को दिया गया है। ठीक है, तो ये है मोंगी बेवेंदी, लुई ब्रूस और एलेक्सी एकिमो। नोबेल समिति के मुताबिक तीनों को यह पुरस्कार क्वांटम, अगर आपसे पूछा जाए कि किस क्षेत्र में, मतलब रसायन विज्ञान में तो दिया ही गया है, रसायन विज्ञान के अंतर्गत किस में दिया गया है, तो क्वांटम डॉट्स की सिंथेसिस मतलब संश्लेषण के लिए और खोज के लिए दिया गया है। ठीक है, तो क्वांटम डॉट्स की सिंथेसिस, संश्लेषण और खोज के लिए 2023 का रसायन विज्ञान के क्षेत्र में nobelprize इन तीन लोगों को दिया गया है। ठीक है, और तीनों को संयुक्त रूप से 11 मिलियन, ध्यान दीजिएगा, जो nobelprize की जो राशि होती है वो 11 मिलियन स्वीडिश क्रोन होती है, जब जो कि तकरीबन 8.3 करोड़ रुपए के बराबर होती है। तो कभी-कभी आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो nobelprize की जो राशि होती है वह कितने के बराबर होती है, तो 11 मिलियन स्वीडिश क्रोना, ठीक है, जो स्वीडिश करेंसी है उसको क्रोना बोलते हैं, तो 11 मिलियन स्वीडिश क्रोना जो कि इंडियन रुपीस में अगर बात किया जाए तो 8.3 करोड़ रुपए के बराबर होगा। तो ये जो पुरस्कार है इन तीनों को जो है वो संयुक्त रूप से दिया गया है nobelprize. अब बात करते हैं अगले प्रश्न के। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत और बांग्लादेश की सेनाओं द्वारा संयुक्त अभ्यास संप्रीति ग्यारह का ग्यारह का शुभारंभ जो है वो कहाँ पे किया गया? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है मेघालय। तो मेघालय में संप्रीति 11, ध्यान दीजिएगा, ये जो संप्रीति 11 एक्सरसाइज है, ठीक है, ये जो है ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, यह भारत और बांग्लादेश के बीच में किया जाता है।
और इस समय जो किया जा रहा है वो मेघालय में। तो संप्रीति 11 का जो संस्करण है वो मेघालय में किया जा रहा है। तो भारत और बांग्लादेश की सेनाओं में 3 अक्टूबर 2023 को मेघालय के उमरोई, ध्यान दीजिएगा मेघालय का वह कौन सा जगह है, उमरोई, उमरोई में दो सप्ताह का संयुक्त अभ्यास संप्रीति 11 शुरू कर दिया। और इस संयुक्त सैन्य अभ्यास का उद्देश्य सामरिक अभ्यास और उप पारंपरिक संचालन में सर्वोत्तम तरीकों सर्वोत्तम तरीकों को साझा करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पॉइंट्स हैं, जो मेजर पॉइंट्स हैं, वो क्या बात की जा रही है, सामरिक अभ्यास और उप पारंपरिक संचालन में सर्वोत्तम तरीकों को साझा करना है। और वर्ष 2009 में 2009 में असम के जोरहाट में शुरू हुए इस संयुक्त सैन्य अभ्यास के 2022 तक 10, ध्यान दीजिए 10 संस्करण जो है सफलतापूर्वक संपन्न कर चुके हैं। और जो ग्यारहवां है, संप्रीति जो ग्यारहवां है वो मेघालय राज्य के उमरोई जगह पे यह जो है ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज की जा रही है। अब इसी क्रम में जो है हम आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये है कि हाल ही में आईसीसी ने वनडे विश्व कप 2023 के लिए किसे वैश्विक दूत या ये कहा जाए ग्लोबल आइकॉन के रूप में नियुक्त किया गया है या ग्लोबल एम्बेसडर के रूप ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में जो है नियुक्त किया है। तो ये है सचिन तेंदुलकर, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन ऑप्शन ए, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद जिसको आईसीसी बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो भारत के दिग्गज क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर को 5 अक्टूबर, ध्यान दीजिए 5 अक्टूबर से अहमदाबाद में शुरू होने वाले वनडे वनडे क्रिकेट विश्व कप के लिए वैश्विक दूत मतलब ग्लोबल एम्बेसडर नियुक्त किया है। और तेंदुलकर अपने कैरियर में भारत के लिए छह बार वनडे विश्व कप खेल चुके हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। अगर आपसे पूछा जाए कि सचिन तेंदुलकर अब तक भारत के लिए कितनी बार विश्व कप का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं, तो वो छह बार, मतलब छह वर्ल्ड कप, जो छह बार का जो वनडे वर्ल्ड कप है उसमें ये शामिल हो चुके हैं, ठीक है। कौन? सचिन तेंदुलकर। अब बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। तो अगला प्रश्न यह है कि इनमें से इनमें से खिलाड़ी टी ट्वेंटी, ध्यान दीजिए टी ट्वेंटी की बात की जा रही है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में शतक जड़ने वाले सबसे युवा, मतलब सबसे कम उम्र के कौन भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं और मात्र उम्र क्या है, 21 साल दो सौ उन्यासी दिन, ठीक। तो ये हैं यशस्वी जायसवाल, ऑप्शन नंबर सी। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी यशस्वी जायसवाल। थोड़ी सी जानकारी लेते हैं, ठीक है, इसके बारे में। तो यशस्वी जायसवाल ने एशियन गेम्स 2022 के क्वार्टर फाइनल मैच में नेपाल के खिलाफ, किसके खिलाफ? नेपाल के खिलाफ 48 गेंदों में शतक लगाया और यह शतक एशियन गेम्स के किसी भारतीय द्वारा लगाया गया पहला शतक है। कौन सा पहला शतक है, ध्यान दीजिएगा। और जायसवाल ने 21 साल दो सौ दिन की उम्र में शतक लगाया। जबकि इससे पहले की अगर बात किया जाए तो इससे पहले जो है शुभम गिल, शुभम गिल ने शुभम गिल ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत की तरफ से 23 साल, ध्यान दीजिए जब शुभम गिल ने जो है शतक जड़ा था तो उस समय शुभम गिल की उम्र थी 23 साल 146 दिन की उम्र में उन्होंने सेंचुरी लगाया था। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो यशस्वी जायसवाल हैं मात्र 21 साल, 21 साल दो सौ उन्यासी, two hundred seventy nine days की उम्र में जो है उन्होंने 48 गेंदों पे शतक जो है वो बनाए हैं, और किसके खिलाफ? नेपाल के खिलाफ। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये प्रश्न आ सकता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि हाल ही में, हाल ही में 100% जैव ईंधन एथेनॉल से चलने वाली दुनिया की पहली कार को किस, किस ऑटोमोबाइल कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया है? ठीक है, तो यह कंपनी है टोयोटा। ठीक, थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। तो टोयोटा ने जो है वो 100% बायोफ्यूल बेस्ड, बायोफ्यूल बेस्ड जो है इंजन बना के जो है इसे चलने वाली दुनिया की पहली कार लॉन्च किया है। ठीक है, तो जैव ईंधन एथेनॉल से चलने वाली पहली कार टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस द्वारा, हाईक्रॉस द्वारा लॉन्च किया गया, और यह दुनिया की पहली, यह दुनिया की पहली 100%, यहाँ पे बात की जा रही है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट एथेनॉल से चलने वाली कार है, और इसे टोयोटा के किर्लोस्कर मोटर्स ने ऑटोमोटिव, ध्यान दीजिए, ऑटोमोटिव रिसर्च एसोसिएशन के साथ मिलकर बनाया है। और यह 1 लीटर ईंधन में, ध्यान दीजिएगा, 1 लीटर ईंधन में शहरों की सड़क पर 28, जबकि अगर हाईवे अगर इसको मिल जाए तो 35 किलोमीटर का माइलेज देने में सक्षम है। ठीक है, तो 1 लीटर आप अगर फ्यूल इस्तेमाल करते हैं ये वाला फ्यूल, तो अगर शहर में चल रहा है, अर्बन एरिया में चल रहा है, तो वहाँ पे 1 लीटर में जो है वो 28 किलोमीटर, अ, की माइलेज है, जबकि अगर हाईवे मिल जाता है तो यहाँ पे उसकी जो है वो 35 किलोमीटर का माइलेज देने में यह कार जो है वो सक्षम है। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि, अ, इनमें से कौन सा देश बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास सामा सामा 2023, ठीक है, ये कोई गाना नहीं है, ठीक है, ये एक युद्ध अभ्यास है। सामा सामा 2023 में भाग लेने वाले देशों में शामिल नहीं है। यहाँ पे बुआ बात की जा रही है कि वह कौन सा देश है जो शामिल नहीं है। तो इस प्रश्न का उत्तर है भारत। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो दक्षिण चीन सागर, मतलब जो साउथ चाइना सी है उसमें ये एक्सरसाइज चल रही है। तो दक्षिण चीन सागर क्षेत्रीय विवादों को लेकर फिलीपींस व चीन के बीच बढ़ते तनाव के बीच अमेरिकी सेना ने 2 अक्टूबर 2023 को फिलीपींस और अन्य सहयोगी देशों के साथ 2 सप्ताह का बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास सामा सामा 2023 की शुरुआत की। और अमेरिकी नौसेना के अनुसार यह सैन्य, यह सैन्य अभ्यास का छठा और सबसे बड़ा संस्करण होगा, क्योंकि इसमें ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, फ्रांस, जापान, ब्रिटेन और मलेशिया भी शामिल होंगे। तो फिर से इस इंफॉर्मेशन को देखिए, दक्षिण चीन सागर में जैसा कि हम जानते हैं कि जो साउथ चाइना सी है वह जो है वो डिस्प्यूटेड, डिस्प्यूट का जो है मैटर बना रहता है चाइना और फिलीपींस के बीच में। और यह जो मैटर है international court of justice ICJ में भी जा चुका है और आईसीजे का जो हेडक्वार्टर है वो द हेग में है। कहाँ पे? द हेग में है, ठीक, नीदरलैंड। तो वहाँ पे ये मैटर जा चुका है और वहाँ पे जो फैसला आया था वो फिलीपींस के फेवर में आया था, लेकिन चाइना जो है अपनी डोमिनेंसी की वजह से वह उस निर्णय को मानता नहीं है। तो दक्षिण चीन सागर में क्षेत्रीय विवाद को लेकर फिलीपींस और चीन के बीच बढ़ते तनाव के बीच जो टेंशन है फिलीपींस और चाइना के बीच, अमेरिका सेना ने 2 अक्टूबर 2023 को फिलीपींस और अन्य सहयोगी देशों के साथ दो सप्ताह का बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास सामा सामा 2023 शुरू किया और अमेरिकी नौसेना के अनुसार यह जो है अभ्यास छठा छठा और सबसे बड़ा संस्करण होगा, ठीक है, सिक्स एंड सबसे बड़ा जो है एडिशन होगा ये सामा सामा 2023, क्योंकि इसमें जो अन्य देश हैं ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, फ्रांस, जापान और ब्रिटेन, मलेशिया भी शामिल होंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये एक्सरसाइज है, इसको जरूर याद रखिएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि देश का पहला बकरी का दूध निकालना, ये यूपी स्पेशल के पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रश्न को मैंने रखा है, ठीक है। तो देश का पहला बकरी का दूध निकालने का स्वचालित प्लांट स्थापित कहां पे स्थापित किया जाएगा? तो यह है उत्तर प्रदेश। जैसा मैंने बोला कि यूपी स्पेशल के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है इस प्रश्न को जो है फ्रेम किया गया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है उत्तर प्रदेश, ठीक। थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं इसके बारे में। देखिए, उत्तर प्रदेश के मथुरा में, ध्यान दीजिए वह जिला कौन सा है, मथुरा। तो उत्तर प्रदेश के मथुरा में देश का पहला बकरी का दूध निकालने का सरकारी प्लांट स्थापित किया गया है और बकरी पालन के लिए लोगों को जागरूक करने में पंडित दीनदयाल, ध्यान दीजिए, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय गो अनुसंधान संस्थान दुआसू में सरकारी स्तर पर देश का पहला बकरी का दूध निकालने का स्वचालित प्लांट स्थापित किया गया है और करीब 50 लाख रुपए की लागत से तैयार इस प्लांट में एक साथ 12 बकरियों का दूध निकाला जा सकता है, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि किस राज्य के 100 साल से अधिक पुराने, ध्यान दीजिएगा, किस राज्य किस राज्य के 100 साल से अधिक पुराने पारंपरिक शिल्प बसोहली पश्मीना, क्या है, शिल्प बसोहली पश्मीना को हाल ही में जीआई टैग मिला है? तो यह है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर की जो पश्मीना शॉल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, तो इसके बारे में थोड़ी और जानकारी लीजिए। तो जम्मू कश्मीर के कठुआ, कठुआ जम्मू कश्मीर में जो है वो कठुआ डिस्ट्रिक्ट है, तो कठुआ जिले के प्राचीन कालीन पारंपरिक शिल्प बसोहली पश्मीना को हाल ही में प्रतिष्ठित भौगोलिक संकेत, जिसको जो है जीआई या जियोग्राफिकल इंडिकेशन बोलते हैं, टैग मिला है। और बसोहली पश्मीना अपनी असाधारण कोमलता, ध्यान दीजिएगा ये जो शॉल होती है काफ़ी सॉफ्ट होती है, ठीक है। तो अपनी असाधारण कोमलता, बारीकी और पंख जैसे वजन के लिए प्रसिद्ध है और हाथ से कताई तकनीकों का उपयोग करके कुशल कारीगरों द्वारा पारंपरिक तरीके से इसे तैयार किया जाता है। तो ये काफ़ी जो है वो इम्पोर्टेंट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि इसको जो है जीआई टैग मिला है। तो अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न ये है कि विश्व पशु कल्याण दिवस कब मनाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपको 4 अक्टूबर को। तो 4 अक्टूबर की डेट याद रखिएगा, 4 अक्टूबर, 4 अक्टूबर को जो है विश्व पशु कल्याण दिवस के रूप में मनाते हैं। और विश्व, विश्व कल्याण, विश्व पशु कल्याण दिवस 4 अक्टूबर को मनाए जाने वाला एक वैश्विक पहल है और यह दिन पशुओं के अधिकारों और कल्याण की वकालत करते हुए अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस के रूप में कार्य करता है। तो विश्व पशु कल्याण दिवस 2023 की थीम भी जान लीजिए इसी हाँ, इस, ए, इसी लगे हाथ। तो विश्व पशु कल्याण दिवस 2023 की जो थीम है वह है बिग और small we love them all. क्या इसकी थीम क्या रखी गई है? बिग और small we love them all. तो ये है विश्व पशु कल्याण दिवस। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व पशु कल्याण दिवस जो है वो कब मनाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा ये मनाया जाता है 4 अक्टूबर को। और इस बार की थीम क्या है? Big or small we love them all. ये था 5 अक्टूबर का करंट अफेयर। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल द Prayagraj institute को ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो के पीडीएफ को प्राप्त कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।